दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं डीसी वोल्ट कंट्रोलर, यानी कि आप जो डीसी वोल्ट है उसको ज़ीरो वोल्ट से लेके और 35 वोल्ट तक अपना मन चाहा वोल्टेज ले सकते हैं। जैसे कि आपके पास बैटरी मान लीजिए 12 वोल्ट की है और आपको ज़रूरत है 6 वोल्ट या 7 वोल्ट की, तो आप इस Regulator से आराम से आप मनचाहा 6 वोल्ट या 7 वोल्ट ले सकते हैं। ठीक उसी तरह से अगर आपके पास 35 वोल्ट करंट है, 35 वोल्ट डीसी वोल्टेज है, तो आप उस 35 वोल्ट को 0 वोल्ट से लेके 35 वोल्ट तक आराम से अपने मन मुताबिक वोल्टेज ले सकते हैं। आज की वीडियो में हम यही बताने वाले हैं, तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए आपको एक चाहिए वॉल्यूम। वॉल्यूम आप देखिए, मैं तो जो लिया हूँ वो 47K है, लेकिन आप 10K से लेके 100K तक का कोई भी वॉल्यूम ले सकते हैं। और उसके बाद आपको एक और पार्ट की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे एक दूसरा पार्ट जो आपको लेना है वो P55 का Mosfet ले लेना है। बस यही दो पार्ट की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए सर्किट बनाना शुरू करते हैं। तो सर्किट बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ये ट्रांजिस्टर का आपको ये वाला लेग, ये बाएं वाला लेग, इसे आपको इस तरह से मोड़ देना है। देखिए कुछ इस तरह से आपको मोड़ देना है। उसके बाद ये जो मोड़ा हुआ लेग है उसे आपको वॉल्यूम के बीच वाले पॉइंट पे यहाँ पे सोल्ड कर देना है। यहाँ बीच वाले पॉइंट पे इस तरह से इसको सोल्ड कर देना है। उसके बाद अभी हमें लेना है वायर। देखिए यहाँ आउटपुट के लिए हमको दो वायर की ज़रूरत पड़ेगी और इनपुट के लिए भी दो वायर की ज़रूरत पड़ेगी। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ जो आपका माइनस वाला है ये दोनों ब्लैक, देखिए दोनों ब्लैक को हम ये आपस में इस तरह से लपेट लेते हैं और लपेट के इस पर हम सोल्डर लगा लेते हैं। सोल्डर लगा लेने के बाद अभी आपका जो वॉल्यूम वाला ये बाएं वाला पॉइंट है, ये इस पे आपको ये माइनस वाला वायर यहाँ पे जोड़ देना है। ये इस तरह से माइनस वाले पे, देखिए इस तरह से आपको माइनस वाले पे जोड़ लेना है। उसके बाद जो आपका रेड वाला वायर है, इस वायर को हमें यहाँ ट्रांजिस्टर का जो लास्ट वाला तीसरा पिन है, तीसरा नंबर पिन, इस पे यहाँ पे जोड़ देना है। तो यहाँ पे भी मैं इसे जोड़ देता हूँ। देखिए ये हमारा यहाँ पे जुड़ गया। थोड़ा सा इसके पिन को हम दूर कर देते हैं दोनों, जिससे आपस में ये शॉर्ट न हो। दोस्तों इतना करने के बाद अभी हमको एक बार और वायर लेना है। वायर लेके क्या करना है, यहाँ पे देखिए इस ट्रांजिस्टर का जो बीच वाला पिन है, बीच वाले पिन को इस वॉल्यूम के साइड वाले पिन पे हमें मिला देना है आपस में। यहाँ देखिए, बस इससे इसको यहाँ पे मिला देना है। अभी हमारा सर्किट बनके कंप्लीट हो गया। बस हमको क्या करना है, ये रेड वाला जो मेन रेड वाला वायर है इसको यहाँ जोड़ना है। तो ये कहाँ जुड़ेगा, ये वॉल्यूम के माइनस यानी जो वॉल्यूम के तीसरे पिन और Regulator के जो हमारा ट्रांजिस्टर है उसके बीच वाला पिन जो आपस में यहाँ शॉर्ट किया गया है उस पर हमें इसे जोड़ना है। अभी हमारा यहाँ ये जुड़ गया है। अब ये हमारा हो गया आउटपुट, ये दोनों वायर हो गया आउटपुट और ये दोनों हो गया इनपुट। बस इतना छोटा सा आपको सर्किट बनाना है। हम यहाँ इसको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं देखिए यहाँ 12 वोल्ट की बैटरी मैं लेता हूँ। मेरे पास 12 वोल्ट की बैटरी है। तो सबसे पहले मैं आपको बैटरी का वोल्टेज चेक करा दूँ। तो यहाँ पे मैं मल्टीमीटर को डीसी 20 वोल्ट के रेंज में रख के और यहाँ पे जो इसका बैटरी का वोल्टेज है वो 12.6 यानी 12 वोल्ट से ऊपर ये चार्ज है। तो अब हम इसे आउटपुट में कुछ जोड़ते हैं। आउटपुट में सबसे पहले मैं यहाँ एक, ये मेरे पास 12 वोल्ट का मोटर है 2.5 इंच का, इसे मैं यहाँ जोड़ देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने मोटर के दोनों पॉइंट पे इस वायर दोनों प्लस और माइनस को जोड़ दिया है। अब यहाँ मोटर को रख देते हैं और बैटरी पे हम ना प्लस और माइनस का यहाँ चिमटी लगा देते हैं। जो रेड वाला है प्लस है और जो ब्लैक वाला है वो माइनस है। अभी आप देख सकते हैं हमारा मोटर नहीं चल रहा है। अब हम इसे घुमाएंगे। यहाँ आप देखिए हम इसे घुमा रहे हैं। तो अभी आप जैसे देखिए यहाँ से जैसे ही हम घुमा रहे हैं, अब आपको इसकी आवाज़ सुनाते हैं। आप देखिए जैसे जैसे इसको मैं कम या ज़्यादा करूँगा, ये देखिए इसकी आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा कि हमारा मोटर जो है वो धीरे तेज़ धीरे तेज़ हो रहा है। मैं एक दूसरा फैन लगा, दूसरा मोटर लगाता हूँ जिससे आपको दिखाई दे। तो चिमटी पहले हटा लेता हूँ और ये छोटा फैन है क्योंकि ये 4 वोल्ट का मोटर होता है। तो प्लस माइनस यहाँ से हटा के मैं दूसरे वाले पे जोड़ लेता हूँ। तो अभी मैंने मोटर को यहाँ छोटे मोटर 4 वोल्ट के मोटर को यहाँ मैंने जोड़ दिया है। अब हम फिर चिमटी लगाते हैं। हाँ देखिए चिमटी मैंने लगा दिया और अब चूँकि मोटर अब यहाँ पे है तो आपको दिखाई देगा कि ये कितनी स्पीड से चल रहा है। तो मैंने इसको धीरे धीरे घुमाना शुरू कर दिया है। देखिए यहाँ धीरे धीरे घुमा रहे हैं। अभी मोटर हमारा ये चालू हो गया। ये बहुत ही कम मतलब थोड़ा सा घुमाया है तो ये देखिए धीरे धीरे चल रहा है। अभी हम जैसे इसको बढ़ाएंगे तो आप मोटर की स्पीड यहाँ देख सकते हैं। और माइक से मैं इसकी आवाज़ आपको सुनाता हूँ। ये, ये इस पंखुड़ी की ही आवाज़ है। अभी आप देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं।
आप देखिए इसकी जो ये पंख का ही आवाज़ है। तो इस इस तरह से आप, जैसे आपके पास 12 वोल्ट की बैटरी है तो 0 से लेके 12 वोल्ट तक आप इसको बैटरी मतलब वोल्टेज को आप कंट्रोल कर सकते हैं। अभी यहाँ मैं मल्टीमीटर लगा के आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये मल्टीमीटर में आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं मल्टीमीटर का के इस प्राड में, सॉरी, यहाँ इस प्राड पे मैं इसका दोनों प्लस और माइनस दोनों लगा लेता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं चिमटी मैं लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए बैलून को घुमाने से आप जैसे आगे पीछे घुमाएंगे वैसे वोल्टेज कम या ज़्यादा हो रहा है। यानी अब जीरो करना होगा तो एकदम पूरा आपको लास्ट कर देगा। देखिए एकदम यहाँ पे जीरो वोल्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप डीसी वोल्ट कंट्रोलर आप बना सकते हैं। और दोस्तों जब आप इसे बनाएंगे तो यहाँ पे आपको हीट सिंक लगाना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हीट सिंक नहीं लगाएंगे तो आपका Mosfet जल्दी से ख़राब हो जाएगा। आप जब भी इसको बनाएंगे तो इस तरह का हीट सिंक आपको या इससे हैवी हीट सिंक आप इस पर लगा देंगे तो आपका जो Mosfet है वो जल्दी ख़राब नहीं होगा। आप पी पचपन की जगह जेड चौवालीस भी लगा सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।